गोरगपूर से खबर आ रही है सीनियर फोटो जनरलिस राजीव केतन का निधन हो गया है फेपड़ों के इंफेक्शन से पीडी थे इलाज के दौरान वरिष्पत्रकार का निधन हुआ पीजी आई में चल रहा था राजीव केतन का इलाज बत्रकार के निधन से गोरखपूर मीडिया जगत में शोक की लहा है सीनियर फोटो जनलिस्ट राजीव केतन का निधन हो गया है इस वक्त ये पड़ी खबार आ रही है फेफणों के इन्फेक्शन से वो जूज रहे थे इलाज उनका पीजी आई में जारी था लेकिन इलाज से कोई पाइदा नहीं पहुंचा और अब ये दुखत खबर आ रही है फेजी आई में उनका जो इलाज चल रहा था उसी दोरां उनका निधन हो गया है हमारे एग्जेक्यूटिव एडिटर विजेश शुकला जिस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर है विजेश जी आपसे जाना चाहेंगे राजीव केतन जी इनका नाम गिना चाहता है फोटो जनरलिस्ट में एक बड़ा नाम इन्हें कहा जाता है इनके बारे में दर्शल के साथ आप कुछ शेर करना चाहेंगे जी दर्शल राजीव केतन अगर हम पूरे यूपी की बात करें तो एक ऐसा नाम नहीं चाहिए जिसको सब लोग जानते हूँ लेकिन अगर पूर्वांचल की बात करें तो राजीव केतन एक बड़ा नाम थे और गोरफपुर शेहर जो साहितिक और सांस्कृतिक गतिविदियों का केंद्र माना जाता रहा है उत्तरपदेश के लिए भी और पूर्वांचल के लिए खास तोर पे वहां पर जैसे किसी शहर का चौराहा होता है वैसे राजीव केतन सांस्कृतिक गतिविदियों का चौराहा थे गोरफपुर में और उनके बहुत जादा उम्र नहीं थी लेकिन कुछ दस दिन पहले ये खबर आई मेरे पास की उनके तबीयत खराब है और उन्हें अडमिट कराये गया है तो एक सामाने बात होती है किसी के भी तबीयत खराब होती है तो ऐसा नहीं लग रहा था कि वो सबको छोड़ कर चले जाएंगे हफता पर पहले करीब उनको गोरकपूर से लखनओ रेफर किया गया तिम्दे गांदी पीजियाई में उनको भरती किया गया तब भी पता लगा कि फेपड़े में निमोनिया था पहली खबर सुनने पर ऐसा है लगा था है कि उन्हें कोरोना तो नहीं है हलागी मेरी जानकारी में जहां तक नहीं कोरोना नहीं था लेकिन अभी ऐसी खबर बिया रहे थी जिनको और पोजीटिग भी बताया गया तो आज ये दुखत खबर आई और सच माइने में गोरकपूर और आस पास के तमाम दिलों के लिए ये बहुत दुखत खबर है राजियो केतन एक व्यक्ति नहीं एक पूरी संस्था थे फोटोग्राफी, जर्नलिजम, म्यूजिक, लिटरेचर सब में उनका दखल था और ऐसा दखल था कि वो लोगों का हाथ पकड़ करके आगे बढ़ाते थे पैंटिंग, वो वरक पूर विश्वत जाला के आर्ट के करेड़े की चात्र रहे और वो चात्र ही नहीं रहे, वो चात्र रहे तब भी वो एक शिक्षक की तरह काम करते थे तो एक ऐसे व्यक्तिका चले जाना उस इलाके के लिए एक बहुत बड़ी प्शति है और वàiक्टिकाट तरह पर मेरे लिए बहुत बड़ी थे और मेरे प्रमित्र थे और मैंने उनके बहुत सानिदु में रहकर करके देखा है कि वो किस तरह से हरे एक ज़रुतमन की मदद करते थे और जितना भी उनकी जो उनकी जानकारी थी उससे सभी को समर्द करते थे तो वाकई आज की दिन में अगर उनकी कॉरोना से मौत हुई या कॉरोना से नहीं हुई जैसे भी हुई एक बड़ी ट्शतिय है पुर्वान्चल के लिए जी तो फोटो जर्नलिस्त थे समाज का आईना थे और जिस तरीके से आपने बताया साजा की उनके बारे में जयानकारियां यकिनन पत्रकारिता के जीवर में उनके बहुत से उतार चड़ाब भी रहे और बहुत महत्तपूर उनकी भूमिका भी रही बहुत शुक्रिया विजे शुक्राजीस जानकारी के लिए आपका